नमस्कार, बिहार की बात में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज कुमार। इस खास पेशकश में हम आपके साथ चर्चा करेंगे कि आखिरकार बिहार में कानून प्रशासन को लेकर के, जी हां, खास तौर पर जब लालू प्रसाद ने यह कहा कि नीतीश राज और गिरिराज में कोई फर्क नहीं है, तो इसके बाद मामला काफी बिगड़ गया। BJP के तरफ से उप मुख्यमंत्री Samrat Choudhary ने कहा कि लालू प्रसाद कौन से राज की बात कर रहा है, उनके राज में कितने नरसंहार हुए हैं, कितने रॉयट्स हुए हैं। दरअसल लालू प्रसाद कह रहे थे कि बिहार में रॉयट्स हम होने नहीं देंगे, हम यहां पर हैं, हम ऐसा होने नहीं देंगे। तो दरअसल Samrat Choudhary ने याद कराया कि नीतीश शासन में कोई रॉयट्स नहीं हुआ है, किसी तरह का नरसंहार नहीं हुआ है, जबकि लालू प्रसाद के शासन में, राबड़ी देवी के शासन में कितने नरसंहार हुए, कितने रॉयट्स हुए, और उसको बताना शुरू किया। याद करिए 1992 का वो समय जब सीतामढ़ी में दंगा हुआ था, पैंसठ लोग मारे गए थे, सौ से ज्यादा लोग घायल हुए थे। इतना ही नहीं, कई सारे बिहार शरीफ के दंगों का जिक्र किया। उसके बाद आ, उनके समय में किस तरह का लॉलेसनेस था, इसकी चर्चा कर दी। सवाल ये उठता है कि जब भी rjd एक विपक्षी पार्टी के तौर पर एनडीए को घेरने का प्रयास करती है, खास तौर पर कानून प्रशासन को लेकर के, तो फटाक से BJP के नेता हो या जेडीयू के नेता हो, वो तुरंत उतर आते हैं कि आपके राज में किस तरह का शासन था, वो तो जंगल राज था। शाम तक घर कोई व्यक्ति नहीं आता था तो उसका परिवार भय से ग्रस्त हो जाता था। इतना ही नहीं, इतने इंजीनियर का अपहरण हुआ, इतने डॉक्टर्स का अपहरण हुआ। तो tejashwi yadav ने इन दिनों एक तरीका ढूंढ लिया है। वो कहते हैं कि अच्छा, वो जंगल राज था और ये मंगल राज है, और मंगल राज के तमाम आपराधिक घटनाओं का जिक्र वो अपने एक्स पर करते हैं। सवाल ये है कि tejashwi yadav जब जब इस मुद्दे पर एनडीए सरकार को घेरने का प्रयास करते हैं, एनडीए सरकार उन्हें वापस जंगल राज की याद दिलाने लगती है। अब गंभीर मसला ये उठता है कि अगर इस तरह की बात होती है तो क्या tejashwi yadav को अपने आप को जंगल राज से किनारा कर लेना चाहिए? मैं इस कॉन्टेक्स्ट में यह बात कह रहा हूं क्योंकि जब राहुल गांधी से भी ये बात पूछा जाता था कि आपके पिताजी ने तो जबरदस्त तरीके से मंडल का विरोध किया था, उनके स्पीच को बताया जाता है, तो राहुल गांधी ने फाइनली कहा कि मनमोहन सिंह के समय में क्या हुआ, नरसिम्हा राव के समय में क्या हुआ, मेरे पिताजी के समय में क्या हुआ, मैं उससे अलग बात कर रहा हूं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। तो सवाल गंभीर है। ये मंगल राज कह करके घेरने का प्रयास करते हैं, लेकिन इस मुद्दे पर सत्ता पक्ष इतना हावी हो जाता है कि फिर इन्हें डिफेंसिव होना पड़ता है। अब जैसे देखिए ना, जेडीयू शराब पीने को लेकर के कई लोग मरे, जेडीयू के जेडीयू को लेकर के rjd का तंज आया, जहां दारू अनलिमिटेड। जेडीयू ने फटाक से जवाब दिया, राज rjd राष्ट्रीय जहरीला दल, मतलब इनके शासन में भय, भ्रष्टाचार, अपराध, इसके परिचायक हैं राष्ट्रीय जनता दल। तो हम इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ कुछ मेहमान जुड़ रहे हैं कि आखिरकार जब भी इस तरह की बात उठती है तो जेडीयू या कह लीजिए एनडीए इस तरीके से लालू प्रसाद और उनके सुपुत्र tejashwi yadav को घेरने का प्रयास करती है कि कहीं ना कहीं जंगल राज बड़ा दिखाई देने लगता। अभी भी सवाल यह है, इतने चुनाव हुए और rjd को जब भी जेडीयू से अलग लड़ी तो हार का सामना इसलिए करना पड़ा क्यों क्योंकि उन पर जंगल राज का एक बहुत बड़ा तमगा चस्पा हुआ पड़ा है और जंगल राज से वो मुक्त नहीं हो पा रहे। हमारे साथ कुछ मेहमान हैं। डॉक्टर संजय कुमार, राजनीतिक विश्लेषक, आपका स्वागत है। हमारे साथ संजय उपाध्याय जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार। हमारे साथ संतोष सिंह जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, और विनय कुमार जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार। आप तमाम मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं संतोष जी सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगा और मैं आपसे सीधा सवाल करूंगा। दरअसल जब भी इस सरकार को घेरा जाता है तो ये इस कदर टूट पड़ते हैं, जंगल राज की बात करने लगते हैं कि मंगल राज में जिस तरह की आपराधिक घटनाएं घट रही हैं वो कहीं ना कहीं उसका स्वर धीमी पड़ने लगता है। आप देखिए, बलात्कार को लेकर के तेजस्वी ट्वीट करते हैं, bjp के नेता चढ़ जाते हैं कि अरे उस समय तो आईएएस की पत्नी ही सुरक्षित नहीं थी। अभी नीतीश राज और गिरिराज को एक बताया गया तो samrat choudhary कह रहे आप चुप रहिए, नीतीश के शासन में कहीं दंगे नहीं हुए, फसाद नहीं हुआ, अपहरण नहीं हुआ, आपके राज में क्या होता था? आपके राज में बिरानवे में सीतामढ़ी में दंगा हुआ, पैंसठ से ज्यादा लोग मरे, बिहार शरीफ में दंगा हुआ, क्या हुआ? और अगर नरसंहार की चर्चा करने लगूंगा तो आप सुन नहीं पाएंगे। तो सवाल ये उठता है कि क्या rjd पे लगा हुआ ये तमगा कभी धुल भी पाएगा क्या? आपको ऐसा लग रहा है क्या? क्योंकि rjd जब भी उठाती है तो bjp के लोग खास तौर पर 19 साल पीछे जाने लगते हैं और 19 से 33 साल के बीच का वाकया जैसे ही बताने लगते हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं rjd डिफेंसिव हो जाती है। आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, नीतीश जी के शासन के 20 साल हो गए हैं, लेकिन जब भी लगता है नीतीश जी को या भाजपा को कि rjd की तरफ जनता का रुझान हो रहा है तो वो जंगल राज की बात करने लगते हैं। अरे भाई, जंगल राज थी तभी तो उनको जनता ने हटाया, उनकी सरकार में खामियां थी, Lalu-Rabri की सरकार में खामियां कुछ थी तभी तो लोगों ने हटाया। आज भी स्थिति बहुत डेवलपमेंट हुआ है, लेकिन आज स्थिति पिछले दो चार वर्षों की स्थिति देखी जाए तो यहाँ भी भ्रष्टाचार की स्थिति चरम पर है, आपराधिक घटनाएं में घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि हुई है। और मतलब अब स्थिति ये हो गई है कि मुझे लगता है कि दो हजार तीन चार वाली जो स्थिति थी लूटपाट की, जो मनमानी की, वो स्थिति फिर बिहार में होती दिख रही है। हाँ, समय बदल चुका है, डेवलपमेंट काफी हो चुका है, सड़क बिजली की समस्या अब नहीं रही है तो वो दिखता नहीं है। लेकिन आए दिन जो ड्रग्स का कारोबार हुआ है, जो दारू का मामला हुआ है, इस मामले में आए दिन हत्याएं हो रही है। ड्रग्स का का-, कारोबार के कारण चेन स्नैचिंग, लूटपाट की घटना है, चोरी की घटना है, डकैती की घटना है, बहुत ज्यादा बढ़ गई है इधर। तो ये बोलना कि भाई लालू राज में पहले जो था, पुरानी बातों को याद दिलाना, मतलब ये होता है कि भाई तुम्हारे पापा चोर थे तो हमारे पापा भी चोरी करेंगे। भाई ये तो वही वाली बात हो गई कि lalu yadav पर तो हो चुकी है।
नहीं नहीं नहीं, मैं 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 आपको मैं मैं चाहूंगा एक बात का आप और जवाब दें, फिर मैं और पैनलिस्ट के पास जाऊंगा। ये आप ठीक कह रहे हैं और इनफैक्ट हमें जो आंकड़ा पेश किया जाता है, बताया भी जाता है कि किस तरीके से अपराध बढ़ा है, लेकिन अभी भी एक बात जो निकल करके आती है वो ये आती है कि पहले सत्ता संरक्षित अपराध होता था, अभी सत्ता संरक्षित अपराध नहीं है। और कुछ घटनाओं का जिक्र होता है कि कैसे लुटेरा मुख्यमंत्री आवास में मिला था, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये bjp के नेता कहते हैं, जेडीयू के नेता कहते हैं, तमाम लोग उस घटना को दोहराते हैं। सवाल ये उठता है संतोष जी कि क्या ये एक ऐसी घटना है जो tejashwi yadav को सत्ता के मुहाने तक पहुंचते पहुंचते रोक देती है? 2020 याद करिए, लगभग पहुंच गए थे लेकिन फिर भी रुक गए। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि अब ऐसा समय आ गया है जब tejashwi yadav को अपने आप को लालू राज से डिसोसिएट करना पड़ेगा? जैसे राहुल गांधी ने कहा कि हमें, मेरे पिताजी ने क्या कहा था आरक्षण पर, मैं मेरा उससे कोई मतलब नहीं है, अब मैं जातिगत जनगणना कराऊंगा, सबको आरक्षण दूंगा, 50% से ज्यादा आरक्षण करूंगा। क्या आपको लगता है कि वो समय आ गया है जब तेजस्वी ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और वो कहें कि लालू राज में जो हुआ था वो गलत था और मैं अपने आप को डिसोसिएट करता हूं, जहां तक अपराध, भ्रष्टाचार, कानून के मसले पर जो आप जंगल राज की बात करते हैं उससे मैं अपने आप को डिसोसिएट करता हूं। आपको लगता है कि ये tejashwi yadav के लिए बहुत बड़ी बात होगी? और इससे, इसको कहे जाने के बाद जो युवा वर्ग, आप कह लीजिए 2005 में पैदा हुआ, अब उसके पास वोटिंग राइट्स है। बहुत सारे लोग बोलते भी हैं कि कब तक आप जंगल राज की दुहाई देकर के हमें डराते रहिएगा। मुझे याद है 2020 में मैं इलेक्शन जो चल रहा था उसमें घूम रहा था, कई युवा इस तरह की बात कर रहे थे।
देखिए तेजस्वी,
मैं आपसे वही पूछ रहा हूं कि क्या यह मुमकिन है कि tejashwi yadav अपने आप को लालू प्रसाद से डिसोसिएट कर लें?
देखिए आपने कहा कि सत्ता के नजदीक आते आते रह गए, तो tejashwi yadav कोई अपने मेरिट से सत्ता के नजदीक और सबसे बड़ी बड़ी पार्टी नहीं बने थे। वो चिराग पासवान और भारतीय जनता पार्टी की कृपा थी कि भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश जी का वोट काटा, इसलिए ते, tejashwi yadav सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरे थे। और अभी जो बिहार का समीकरण है तो दूर दूर तक अगर जो समीकरण है एनडीए एकजुट होकर लड़ेगा तो tejashwi yadav की स्थिति मैक्सिमम 50 सीट से ज्यादा की नहीं है, सत्ता में आने वाली स्थिति नहीं है। और जहां तक माफी मांगने की बात है कि भाई उनके पिताजी के शासन में गलती हुई, तो मुझे नहीं लगता है कि tejashwi yadav वो कभी करने जा रहे हैं। वो कभी ये स्वीकार नहीं करेंगे कि उनके पिताजी के सरकार में गलती हुई है, क्योंकि जब जो उनका वोट बैंक है वो lalu yadav वोट।
चलिए, आप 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 बहुत आपने आपने बहुत सीधा और स्ट्रेट जवाब दिया। मैं यही चाह रहा था कि आप इस पर बिल्कुल सीधा और स्ट्रेट जवाब दें। आपने बिल्कुल सीधा, आपने कोई डिप्लोमेटिक आंसर नहीं दिया। और मैं इसी सवाल को आगे बढ़ाना चाहूंगा, अपने तमाम पैनलिस्ट के पास लेके जाना चाहूंगा। मैं चाहता हूं कि संजय उपाध्याय जी आप आए। आपसे मेरा सवाल है कि पिता से अलग नहीं हो पाएंगे, मतलब ये जो कह रहे हैं कि ये वोट 50 से ज्यादा सीटें लाने की क्षमता नहीं है, क्योंकि अभी जो एनडीए का अलायंस है, मतलब इनका सीधा कहना है कि जाति, जाति आधारित गोलबंदी है और उसमें tejashwi yadav 50 से ज्यादा सीट लाने की हैसियत में नहीं है, ये संतोष कुमार जी कह रहे हैं। तो क्या मान लिया जाए कि जी अभी जो अलायंस है, तो क्या संजय जी ये मान
अभी जो अलायंस है, चिराग पासवान या नीतीश जी किसी को अलायंस में आएँगे।
नहीं, ठीक है, मैं वही पूछ रहा हूं, क्या संजय जी ये मान लिया जाए कि अभी जो अलायंस भी है तो बिहार का एक बड़ा तबका है जो tejashwi yadav को सत्ता में बिठाना नहीं चाहता है, इतने साल बाद भी, इतनी तरह की परेशानियों के बावजूद भी, चाहे वो जाति ही वजह हो, लेकिन बड़ी, बड़ा समूह है जो tejashwi yadav को सत्ता में बिठाना नहीं चाहता है।
देखिए पंकज जी, हम लोग थोड़ा विषयांतर भी हुए हैं और हो रहे हैं। फैक्ट ये है कि बात नरसंहार पर चली थी जो samrat choudhary ने अभी हाल के दिनों में बयान दिया था। samrat choudhary का बयान यह कोई नया बयान नहीं है, बल्कि इसके पहले कई नेताओं ने वो नरसंहार पर संकेत दिया, कहा। वो काल बड़ा भयावह था और अगर उसको जंगल राज nitish kumar ने नहीं कहा था, हाई कोर्ट ने कहा था। भयावहता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर दो हज़ार एक तक बिहार से दो सौ परसेंट पलायन की दर हुई, ये रिकॉर्ड में, अकेले बिहार, जबकि चौंतीस पॉइंट सेवन परसेंट पलायन दर वो नेशनल एवरेज का। वो कई कारणों से वो लोग वहां पर गए होंगे, नौकरी चाकरी माने कई व्यापार वगैरह। लेकिन ये जो पलायन हुआ दो सौ परसेंट पलायन, ये अपने आप में बड़ा रिमार्केबल है, बड़ा हॉरिफाइंग है, हॉरिबल है। और अगर कहें तो कायदे से जो पलायन का सिलसिला उस समय से शुरू हुआ वो अभी तक रुका नहीं। खैर, अब बात हम करें तेजस्वी की, तो tejashwi yadav आज जो कुछ भी है अपने लालू प्रसाद यादव के बल पर ही है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है ये जानना कि मार्क्सवाद और लेनिनवाद के नाम पर यहां पर आंदोलन चलाया गया। आंदोलन की शुरुआत हुई वो आदापुर, आदापुर मेरा मतलब ईस्ट चंपारण में पड़ता है, नियर टू नियर बाय वो इंडो नेपाल बॉर्डर, वहां से शुरू हुआ। लेकिन उस इलाके में नरसंहार नहीं हुए, नरसंहार हुआ मिडिल बिहार में। मिडिल बिहार का वो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को आप जान, जानेंगे तो हैरत में पड़ जाएंगे। गंगा उस पार पड़ता है वो उत्तर बिहार, उधर लैंडलॉर्ड्स अधिक हैं, क्लास स्ट्रगल वहां होना चाहिए था, लेकिन क्लास स्ट्रगल यहां हुआ जहां का अपर कास्ट भी लैंडलेस।
लोअर क्लास भी तो लैंडलेस है ही। बीपीएल की संख्या बहुत अधिक आपको मिलेगी मिडिल बिहार में अपर कास्ट में, जबकि आप गंगा उस पार जाएं तो आपको हर जाति के हर वर्ग के लोग माने अच्छे लैंड होल्डर्स मिलते मिलते हैं। इसमें कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं कि ये कास्ट के नाम पर प्राइवेट आर्मीज, क्योंकि मैं उसी इलाके से बिलोंग करता हूं, मिडिल बिहार से, इसलिए मैं बेहतर, और मैंने दर्जनों रिपोर्टिंग की है मैसेकर पर। वो मैसेकर न कहें, जेनोसाइड कहें भाई, माने वो लाइन में खड़ा करके गोलियां मार दी जाती थी, बातें नरसंहार, देखकर कांप जाने वाला एकदम। सोन के किनारे से रात में लोग गए नाव पर सवार होकर, और वो तड़ातड़ वो, वो जो
नहीं, मैं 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 संजय जी इसीलिए तो इस पे आ रहा था। मैं आप बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, हम लोग हम लोग डिबेट को और आगे बढ़ाएंगे और इसीलिए मैंने कहा कि कि लीडरशिप लीडरशिप rjd का लालू प्रसाद से tejashwi yadav के हाथ में आ चुका है और अभी भी बड़ा तबका वोट क्यों नहीं देना चाहता है, जबकि ये tejashwi yadav तो ए टू जेड की बात करते हैं।
जब हाँ, तो एक
ये tejashwi yadav कहते हैं, जैसा कि संतोष जी ने कहा कि अरे भाई लालू राज में दिक्कत थी तभी तो नीतीश राज आए, लेकिन अभी भी जब जंगल राज की बात होती है तो जंगल राज एक ऐसा, आपको याद होगा 2020 में प्रधानमंत्री जब कहने लगे कि जंगल राज के युवराज, और उसके बाद पूरा सिनेरियो बदल गया, पूरा सिनेरियो बदल गया और हवा इस कदर बढ़ने लगी, क्योंकि मैं भी उस इलेक्शन को कवर कर रहा था, घूम रहा था पूरे बिहार में, हवा इस कदर बद, बदलने लगी कि यह लगने लगा कि वापस एनडीए के पक्ष में माहौल बनने लगा, जबकि पहला दूसरा चरण जो था उसमें साफ दिखाई दे रहा था कि rjd को बढ़त है। सवाल यह है डॉक्टर संजय, मैं आपके पास आना चाहता हूं, विनय जी के पास जाऊंगा, रिमार्क लूंगा, आप तीनों जो बोल रहे हैं। सवाल यह है डॉक्टर संजय कि यह जंगल राज की भयावहता इस कदर थी और उसमें यह बात लोगों के दिलो दिमाग में अभी भी क्या बैठ गया है कि वो सत्ता संरक्षित अपराध था, बिल्कुल जंगल राज था, कहीं पुलिस नहीं पहुंचती थी, जबकि अपराध अभी भी कम नहीं है। तेजस्वी जो एक्स पे डालते हैं और मंगल राज कहकर के तंज कसते हैं, अपराध पे नियंत्रण अभी भी बिहार में हो नहीं पाया है और खास तौर पर पिछले पांच छह साल में बिहार की स्थिति सुधरी नहीं है, खराब हुई। लेकिन कम से कम कोई डायरेक्ट सीएम पर आरोप नहीं लगा सकता, कोई मिनिस्टर पर आरोप नहीं लगा सकता कि ये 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 जो है सो अपराधियों को पोसते हैं, अपराधियों को संरक्षण देते हैं, और इस तरह की बात हमने सुनी नहीं है। इनफैक्ट जेडीयू के लोग तो कहते हैं ना हम फंसाते हैं ना हम बचाते हैं। एक एक दो केस आया, एक आया अनंत सिंह का और दूसरा आया आनंद मोहन सिंह का, जिस पे rjd ने घेरने का प्रयास किया।
आनंद मोहन।
मैं आपसे सीधा सवाल करना चाहता हूं कि क्या tejashwi yadav अपने आप को जंगल राज से डिसोसिएट करने की स्थिति में नहीं है? और ये एक बड़ा कारण है कि कितना भी अपराध हो जाए, किसी भी तरह की बात हो जाए, tejashwi yadav को जैसे ही जंगल राज का युवराज कहा जाता है, जंगल राज की याद दिलाई जाती है, rjd डिफेंसिव हो जाती है।
वो पंकज जी, मैं एक बात कहना चाहूंगा, सब कुछ होने के बावजूद तेजस्वी प्रसाद यादव जी ये पुत्र हैं लालू प्रसाद, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस अभी भी लालू जी का बिहार की राजनीति नहीं बल्कि देश की राजनीति में कम नहीं हुआ। और खैर ये बात तो हो गई एक तरफ की। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि वो nitish kumar के राज में भ्रष्टाचार इतने बढ़े हैं कि बिना पैसों के एक ब्लॉक से लेकर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर तक कोई काम नहीं होता। नंबर टू, क्राइम का रेट बहुत ज्यादा बढ़ गया है। नंबर थ्री, अगर आप थाने में जाएं कोई दुर्घटना घटना को लेकर एफआईआर कराने के लिए, तो वो लोग जल्दी एफआईआर करता नहीं है क्योंकि क्राइम रिकॉर्ड बढ़ेगा। मैं बता दूं, एनसीआरबी की रिपोर्ट है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट है कि 2015-16 में लैंड से रिलेटेड सबसे अधिक हिंसा पूरे भारत में बिहार में हुई। तो इसके लिए कौन जिम्मेवार है? गवर्नमेंट तो जिम्मेवार है। हाँ, उसके सॉल्यूशन की ओर ये जा रहे हैं लैंड सर्वे के नाम पर, लेकिन लैंड सर्वे के नाम पर गजब का भ्रष्टाचार है।
नहीं, चलिए, मुझे ल, मुझे लग रहा है आप, आपने अपनी बात कह दी, मैं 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 आऊंगा, मैं आऊंगा और पैनलिस्ट को थोड़ा वक्त दिया जाए।
हालांकि
Let us make this debate very interesting.
और
मैं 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 यही तो चाह रहा हूं कि ये ये जो वही मैं कह रहा हूं कि इस सरकार में भी अपराध कम है, ऐसी बात तो है नहीं। अगर आप डेटा के स्तर पर देखें तो अपराध कम नहीं हुआ है। चलिए हम कह भी दें आबादी बहुत बढ़ी है और पिछले 15-20 साल में आबादी बढ़ी है, अपराध अभी भी हो रहा है। लेकिन क्या जंगल राज के अपराध और अभी के अपराध में एक बड़ा फर्क यह है डॉक्टर संजय कि पहले का अपराध सत्ता संरक्षित था, अब का अपराध सत्ता संरक्षित नहीं है? या क्या यह माना जाए कि अभी उस समय बिल्कुल डिसऑर्डरनेस था, अभी फिर भी ऑर्डर में समाज है, पुलिस काम कर रही है, पुलिस पहुंचती है, नेता जो है अपराध को संरक्षण नहीं देते हैं। तो मेरा सीधा सवाल है, क्या tejashwi yadav अपने आप को जंगल राज वाले तमगे से डिसोसिएट नहीं कर पा रहे हैं और इस वजह से यह दिक्कत बढ़ रही है?
नहीं, मैं पहले तो <clears throat> संतोष जी को भी याद होगा क्योंकि ये भी एक्टिव जर्नलिज्म में रहते हैं। तेजस्वी जी ने पब्लिक डोमेन में आकर के कहा है कि अगर मेरे पिताजी से कुछ गलतियां हुई हैं तो हम उन गलतियों को नहीं दोहराएंगे। ये बात उन्होंने कहा है पब्लिक डोमेन में, ठीक है, उनको जिस तरह से आरोपित किया जाए वो अलग चीज है, लेकिन उन्होंने ये कहा है पब्लिक डोमेन में। रह गई बात कि वो जो तीस तीस ऑर्गेनाइज्ड गैंग थे, तीस ऑर्गेनाइज्ड गैंग थे बिहार में, और उसके बाद जो दूसरी स्थिति थी वो स्थिति ये थी कि उस ऑर्गेनाइज्ड गैंग के साथ लाशों का बूचड़खाना था। मैं उसका भुक्तभोगी भी रहा हूं और उस क्षेत्र का दंश भी झेला हूं। संजोग बस ऐसा रहा कि बानवे से लेकर के 2003 तक कई एसपी मेरे मित्र रहे। बात करते हैं आनंद जी रुक जाइए। तो कई एसपी मेरे मित्र रहे और उनसे जब मेरी बात होती थी कभी अढ़ाई बजे, कभी तीन बजे, कभी दो बजे, तो मैं कहता था कि क्या है आपका रूटीन रात में सोने का क्या है। एक दो मेरे मित्र हैं जो आपसे भी जुड़े हुए हैं और वो उस समय जहानाबाद के एसपी हुआ करते थे। तो उस समय की बात जब हमने उन लोगों को कही थी, बताई थी, तो वो उन्होंने कहा कि तीन बजे के बाद हम लोग इसलिए सोने जाते हैं कि लगता है कि चलो अब आज की रात कट गई। और संख्या होती थी दस, पंद्रह, बीस, कभी कहीं सत्ताईस, कहीं बत्तीस, और बिल्कुल वो बाथे नरसंहार हो या सेनारी नरसंहार हो, बारह नरसंहार हो या नारायणपुर नरसंहार हो, वो सारे नरसंहारों का दंश वो झेलता हुआ मध्य बिहार की स्थिति बड़ी विचित्र थी। कम से कम नरसंहार तो नहीं हो रहे हैं, ऑर्गेनाइज्ड गैंग नहीं है, लेकिन इस सच्चाई को भी स्वीकार करना होगा जो आपने कहा कि डिफ्रेंशिएट करना होगा कि क्या सत्ता संरक्षित अपराध। मैं एक उदाहरण देता हूं, बिहार में शराबबंदी तो है और इसी नालंदा के एक प्रखंड में वहां के प्रखंड अध्यक्ष के यहां शराब पकड़ी गई थी और शराबबंदी पर काफी कड़े उस समय कानून थे और कैसे उनको मुक्त किया गया। के के पाठक जी इसी वजह से बाद में उस विभाग से अपने को अलग कर लिया था। इसलिए ये कहना कि किसी को बचाना और किसी के, इसके कई उदाहरण हैं, कभी तफसील से बात होगी तो मैं आपको बता दूंगा। हम बात करते हैं, दो मिनट में एक जगह जुड़े हुए हैं।
तो तो मैं बता रहा हूं कि वो जो दृश्य जहानाबाद ने देखा है, मध्य बिहार ने देखा है, वो जो औरंगाबाद, आरा, वो जो पूरा मध्य बिहार का इलाका है, गया, पलामू, चतरा, झारखंड के बंटवारे के पहले भी और झारखंड के बंटवारे के बाद भी नरसंहार तो अब नहीं हो रहे, तीस तीस ऑर्गेनाइज्ड गैंग तो नहीं है। और अटल बिहारी वाजपेयी इसी पटना के गांधी मैदान में आए थे और एक बच्चे का अपहरण हुआ था, वहीं से तो उन्होंने शुरू की थी और वहीं से चीजें शुरू हुई थी। बिल्कुल सही बात है कि पटना हाई कोर्ट ने कहा था कि जंगल राज की उपाधि दी थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि आज संरक्षण नहीं मिलता है अपराधियों को, आज भी संरक्षण मिलता है, तरीके उसके बदल गए हैं। और अगर नहीं मिलते तो मैं तो बता रहा हूं कि जेल में सत्ता बनाने के लिए लोग जाते थे मिलने के लिए उन्हीं अपराधियों के पास, उन्हीं अपराधियों की मदद से सरकार बनती थी बिहार में, उन्हीं अपराधियों के मदद से चीजें तय होती है। और आज भी उनका दबदबा है कि किसको बचाना है, किसको फंसाना है। ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल लालू प्रसाद जी के समय में वो जंगल राज था और आज एकदम मंगल राज हो गया है।
नहीं नहीं, मैं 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 उस चीज को कह भी नहीं रहा हूं, मैं आप लोग से यही समझना चाह रहा हूं कि दरअसल देखिए पंद्रह साल का लालू लालू शासन था, पंद्रह साल के लालू शासन से लोग इस तरीके से ऊब गए विनय जी कि उन्होंने nitish kumar को शासन का मौका दे दिया और nitish kumar अब उन्नीसवें बीसवें साल में, और अभी भी bjp कह रही है कि उनके नेतृत्व में ही हम चुनाव लड़ेंगे।
डिफेंड करने के लिए
तो सवाल यह उठता है कि तब और अब में अगर अपराध अभी भी बिहार में रुका नहीं है और अपराध कहीं रुकता भी नहीं, पर यह कहा जाता कि पहले आईएएस ऑफिसर की पत्नी भी सुरक्षित नहीं थी, इस तरह की बात मैं नहीं कह रहा हूं, bjp के तरफ से कहा जाता है। जब वो बलात्कार की बात करते हैं, बत्तीस बार लालू जी ने बलात्कार बिहार बराबर बलात्कार कह के एक्स पर लिखा, तो उसका जवाब क्या दिया गया कि एक आईएएस ऑफिसर की पत्नी को के साथ दो साल तक बलात्कार किया गया और उस पर कई लोगों ने रिएक्ट किया। सवाल यह उठता है कि अपराध हो, बलात्कार हो, भ्रष्टाचार हो, इस पर जब बात विपक्ष शुरू करता है तो उसको जंगल राज की याद दिला दी जाती। क्या जंगल राज में इस कदर घटना घटित हुई थी कि इन लोगों को, एनडीए के नेताओं को लगता है जंगल राज की बात कर दो इनके सारे पाप धुल जाएंगे, क्योंकि अभी कम से कम ऑर्गेनाइज क्राइम नहीं है, बड़े दादा नहीं है, सत्ता संरक्षित अपराध नहीं है, दिन दहाड़े गोली नहीं मारी जा रही है, आम आदमी कम से कम शाम को रात को जहां तहां जा रहा है। तो इस तरह की बात पहले नहीं थी और इसीलिए ये लोग खुल करके कहते हैं, चाहे मंगल पांडे हो, चाहे Samrat Choudhary हो, विजय सिन्हा हो, नीरज कुमार हो जेडीयू के, संजय झा हो, सब लोग कहते हैं याद करिए पहले और अब क्या था, अब जो है वो nitish kumar की वजह से है। तो मैं वही कह रहा हूं आपसे कि जो tejashwi yadav ये मंशा रखते हैं और यंग भी हैं, nitish kumar की, की राजनीति अब ढलान पर है, तो क्या ये tejashwi yadav अपने पिता से अपनी राजनीति डिसोसिएट नहीं कर सकते और एक जनता के, के सामने भरोसा नहीं रख सकते कि भाई हम, हमारा जो शासन होगा, जो हमारी पूर्व की कमियां थी उससे अलग मैं देख रहा हूं, और अपराध मुक्त भय मुक्त शासन होगा जहां भ्रष्टाचार नहीं होगा। तो क्या इस तरह की बात तेजस्वी नहीं कर सकते? जैसे राहुल गांधी ने कई प्लेटफॉर्म से कहा कि हमारे पिता ने भले ही आरक्षण का विरोध किया हो, लेकिन हमारा उससे कोई मतलब नहीं है, हम आरक्षण देंगे। मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूं विनय जी, अनम्यूट करिए, अनम्यूट करिए।
कई सवाल आप कर दिए, एक सवाल में कई सवाल का जवाब देना पड़ेगा। ये जो नब्बे से जो दौर था लालू प्रसाद यादव का, तो उसमें एक काम लालू प्रसाद ने किया कि लोगों को आवाज देने का काम किया। दले कुचले दलित जो लोग हैं उनको आवाज उन्होंने दी, उनको बराबरी का अवसर दिया। लेकिन अन्य फ्रंट पर लालू जी कमजोर होते चले गए। विकास उनके एजेंडा में नहीं था, कानून व्यवस्था उनके एजेंडा में था। उस दौर में नरसंहार का दौर था। हम तो नारायणपुर घटना हुई थी, नेक्स्ट डे हमको जाने का मौका मिला था। सेनारी की घटना हुई थी, हम जॉर्ज साहब के साथ नेक्स्ट डे गए थे वहां कवरेज करने के लिए। उस समय का जो दौर था, उस समय एक बिहार में भय का एक वातावरण था, नरसंहार का बाद हर जगह नरसंहार की, न केवल बिहार में, और विभाजित बिहार जो झारखंड आज कहलाता है, इस इलाके में भी बड़ी बड़ी घटनाएं होती थी। इस इलाके में कानून व्यवस्था से संबंधित घटनाएं होती थी। एसपी की हत्या हो गई थी झारखंड के इलाके में, जो उस समय बिहार का हिस्सा हुआ करता था, विभाजित बिहार में झारखंड, तो बड़ी बड़ी घटनाएं होती थी। लेकिन nitish kumar के आने के बाद nitish kumar दो चीजों के लिए आए, एक कानून व्यवस्था को लेके और एक विकास का एजेंडा लेके। nitish kumar का इसमें विजन बड़ा क्लियर रहा कि हम किसी की पैरवी नहीं करेंगे, हम किसी को बचाएंगे नहीं। और जब घटना होगी, देखिए दुनिया में अगर आप देखिएगा तो अपराध की घटना कहीं रुक नहीं सकती है। दुनिया भर में आज भी अपराध, लेकिन आपको देखना पड़ेगा कि अगर अपराध की घटना होती है, नरसंहार की घटना, उस पर सरकार की कार्रवाई क्या है, सरकार किस तरह से एक्शन लेती है, सरकार कैसे कोर्ट में ले जाती है, सरकार कैसे दोषियों को सजा दिलाती, ये इंटेंशन देखना पड़ेगा। तो nitish kumar का ये इंटेंशन क्लियर रहा, कभी उन्होंने इससे समझौता नहीं किया, भ्रष्टाचार से उन्होंने कभी समझौता नहीं किया, परिवारवाद से उन्होंने कभी समझौता नहीं किया।
लॉ एंड ऑर्डर पर जो हो सकता है वो करने की, लेकिन कानून व्यवस्था एक ऐसी चीज है जो दुनिया भर में आप देखिएगा कि अपराध की घटना होती है। अमेरिका में भी देखिएगा जो सबसे विकसित दुनिया का देश है, वहां भी अपराध की घटनाएं होती हैं। तो लेकिन सरकार का मंशा देखा जाता, lalu yadav के समय में ये मंशा दिखाई नहीं पड़ता था, एक पक्षी मंशा दिखाई पड़ता था। हमको याद है अब भी सेनारी नरसंहार की घटना हुई थी, हम लोग लौट के आए, विधानसभा का सेशन चल रहा था, रामाश्रय बाबू कांग्रेस विधायक दल के नेता थे, उन्होंने कहा कि भाई आपको जाना चाहिए, मुख्यमंत्री उस समय राबड़ी देवी थी, आपको जाना चाहिए था। तो राबड़ी देवी ने उठकर कहा कि भाई हम क्यों जाए, आपको जाइए, आपके जात के लोग मरे। तो ये इंटेंशन दिखाई पड़ता था उस समय के सत्तारूढ़ दल के नेताओं का। जबकि अगर आप कोई मुख्यमंत्री हैं तो आपके राज्य में जो जितनी प्रजा है या जितने लोग हैं सबके आप मुख्यमंत्री, चाहे वो किसी जाति धर्म बिरादरी का है, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई, सबके आप मुख्यमंत्री हैं। और nitish kumar इसमें सफल दिखते हैं कि उनके लिए हिंदू भी बराबर है, मुस्लिम भी बराबर है, सिख भी बराबर है, आदिवासी भी बराबर है, उनमें ये बात दिखाई पड़ती है। तो थोड़ा सा अंतर है इन लोगों में। और हालांकि tejashwi yadav आए हैं, नई उम्मीद है, बिहार का भविष्य है, उनसे लोग कह रहे हैं। और जैसा कि संजय जी ने कहा कि उन्होंने खुलेआम कहा, उनका वो बयान मुझे भी याद है कि उन्होंने कहा कि जो पिछली बातें हो गई उस हम नई शुरुआत करेंगे, हम अपनी पार्टी को ए टू जेड बनाएंगे। ए टू जेड बनाने की दिशा में उन्होंने काम भी किया।
नहीं, वो वो विनय जी, विनय विनय जी वो सारी बातें वो बिल्कुल उन्होंने कहा, लेकिन lalu yadav जैसे ही नीतीश राज और गिरिराज को एक बताते हैं और फिर कहते हैं दंगा कैसे हो जाएगा बिहार में, हम हैं, हम होने नहीं देंगे।
तभी त,
tejashwi yadav कहते हैं ईंट से ईंट बजा देंगे, और उसके बाद सारे आंकड़े सारे आंकड़े लोग गिनाना शुरू करते हैं कि बिरानवे में दंगा हुआ, सीतामढ़ी में पैंसठ लोग मरे, बिहार शरीफ में दंगा हुआ, इतना नरसंहार हुआ, और ये बताया जाने लगता है कि लालू जी आप क्या दंगा रोकिएगा, आपके शासन में तो इतने सारे दंगे हुए।
नहीं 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 नहीं, लेकिन पंक, नहीं पंकज जी, पंकज जी, पंक, पंकज जी,
और यहीं पर tejashwi yadav घिर जाते हैं, यहीं पर tejashwi yadav घिर जाते हैं, उनकी बातों पर लोगों को भरोसा नहीं होता। मैं यही तो बात आपसे कर रहा हूं कि क्या उन दंगों से, नरसंहार से अपने आप को डिसोसिएट कर पाए हैं तेजस्वी जी?
नहीं
ये सवाल है।
नहीं पंकज जी, हम लोगों को याद है जो 92 का सीतामढ़ी दंगा था, वहां उस समय जो एमपी थे, हम लोगों से बात होती थी, रोज डे टू डे बात होती थी उस समय।
लालू जी उस दंगा को दबाने के लिए हर संभव प्रयास किए। देखिए, लालू जी का यूएसपी यही है, लालू जी सदैव मुस्लिम को साथ लेके दंगा नहीं हो इसका प्रयास लालू जी करते रहे, इसमें कहीं कोई किंतु परंतु नहीं। जो जिस नेता की खासियत रही है उसको तो आपको बताना, आपको हम बोल रहे हैं ना कि कोई घटना ऐसा नहीं है, कोई भी सरकार रहेगी कभी कभी कुछ इस तरह की बातें होंगी, लेकिन लालू प्रसाद यादव दंगा को
देखिए आप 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 मुझे लग रहा है मुझे लग रहा है विनय जी आप पर्सनल टच दे रहे हैं, मैं आंकड़े पे बात कर रहा हूं, समझ गए। एक परसेप्शन बना लेना कि आपने आडवाणी जी को गिरफ्तार कर लिया इसलिए आप मुसलमान के रहनुमा हैं, ये एक परसेप्शन बन गया। और वही उसी के काट में तो जेडीयू कहती है कि इतने कब्रिस्तान को हमने घेरा, इतने टीचर को सरकारी टीचर के बराबर पेमेंट हमने दिया, असली रहनुमा तो हम हैं, लालू जी ने तो सिर्फ आपको लड़वाया भिड़वाया। यही तो मैं आपसे कह रहा हूं। लेकिन आप मुसलमानों में बात करिए, लालू ज्यादा पॉपुलर है क्योंकि ये BJP के साथ आते हैं, इसलिए इनको पसंद नहीं किया जाता, ये हकीकत है। लेकिन ये भी तो दूसरी हकीकत है कि बिहार में दंगे नहीं हुए, बिहार में फसाद नहीं हुआ, ये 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 तो हकीकत है ना। और इस पर इस पर देखिए, मैं वही बात तो कह रहा हूं कि इस पर क्यों घिर जाती है rjd.
नहीं, उसका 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 नहीं नहीं देखिए,
और जब चूंकि नेतृत्व, मुझे लगता है संतोष जी जवाब देंगे, जब चूंकि नेतृत्व तेजस्वी जी के पास आया है, तेजस्वी जी प्रोग्रेसिव हैं, पिछले चीजों से अपना पिंड भी छुड़ाना चाहते हैं, फिर छुड़ा क्यों नहीं पाते?
देखिए, परसेप्शन की बात आप कहते हैं तो परसेप्शन की बात है तो जिस प्रकार आडवाणी जी को गिरफ्तारी के बाद मुसलमानों के रहनुमा का परसेप्शन लालू जी का बन गया है, उसी प्रकार नरसंहारों के बाद जंगल राज का परसेप्शन लालू राज का एक बन गया था। लेकिन जंगल राज की स्थिति अगर देखा जाए तो एक क्रिमिनल अपराधी बरमेश्वर मुखिया की हत्या हुई थी, उसके बाद आरा से पटना तक जो माहौल था, जो नंगा नाच अपराधियों ने किया था, पुलिस पद, पुलिस पदाधिकारियों को धक्का देना, मारा, आम जंगल राज की स्थिति वो बिहार में देखने को मिली थी और वो सभी लोग वाकिफ होंगे। आरा से लेकर पटना मतलब अंतिम संस्कार तक जो नंगा नाच हुआ था, तो ये थी। ऐसा नहीं है कि नरसंहार इस राज में नहीं हुआ है, खगड़िया में हुए हैं नरसंहार, राघोपुर में हुए हैं नरसंहार, अभी हाल फिलहाल में छह लोगों को जला दिए गए हैं। और बचाने और फंसाने की बात है तो अनंत सिंह उदाहरण है, आनंद मोहन उदाहरण है। और जहां तक जितने उस समय के जो जंगल राज के जो प्रतीक माने जाते थे, चाहे मुन्ना शुक्ला हो, चाहे आनंद मोहन हो, अनंत सिंह हो, सुनील पांडे हो, सूरज भान हो, जितने भी, चाहे सब लोग आज कहाँ हैं? सब तो एनडीए में ही हैं आज।
मैक्सिमम लोग एनडीए के साथ हैं। तो जंगल राज एक प्रतीक परसेप्शन बन गया है लालू राज का, और उदाहरण दिया जाता है हमेशा कि भाई लालू राज का उदाहरण दिया जाता है और rjd के लोग बैकफुट पर आते हैं। और मुझे लगता है कि tejashwi yadav एक बार बोल चुके हैं, लेकिन चूंकि उनका जो वोट बैंक है वो lalu yadav की आलोचना बर्दाश्त नहीं कर सकता उनका वोट बैंक, और सत्ता में वो तभी आएंगे जब किसी को जोड़ेंगे, चिराग पासवान को जोड़ लें, nitish kumar को जोड़ लेंगे, तभी वो सत्ता में आ सकते हैं। कितना भी वो वहां कुछ भी करते रहें, लेकिन जब तक वो जोड़ेंगे नहीं किसी को, जो उनसे समाज टूट चुका है। पहले lalu yadav के साथ nitish kumar थे, रामविलास पासवान थे, शरद यादव थे, सब लोग थे, तो लालू प्रसाद सत्ता में थे। उनके साथ सभी लोग धीरे धीरे सत्ता से हटते चले गए लालू प्रसाद से, तो उनकी सत्ता दूर हुई 2005 में, और 2005 में दूर हुई। उसके बाद से देखिए 15 में नीतीश जी के साथ आए तो फिर सत्ता में फुल मेजोरिटी से आए। आप 20 में ले लीजिए, चिराग पासवान उधर से हटे एनडीए से और जदयू के खिलाफ उन्होंने कैंडिडेट दिया, तो फिर सत्ता के करीब tejashwi yadav पहुंचे, सत्ता आते आते रह गई। तो या तो एनडीए में फूट होगी, एनडीए अभी मजबूत गठबंधन है। बिहार की जो राजनीति है, जंगल राज नाम है, फिर भी जंगल राज तो 15 साल नाम दिया जाता रहा, लेकिन लालू बताते रहा। जब तक गठबंधन की राजनीति होते रहेगी, जंगल राज होने की बात रहेगी, फिर भी लोग वोट देंगे। आज जंगल राज के बाद लालू प्रसाद को सजा हो गई है, फिर भी उनके वोटर 25 से 30% उनको तो वोट देते ही हैं। और अभी अगर चिराग पासवान को मिला लेते हैं तो फिर सत्ता में आ जाएंगे, nitish kumar को मिला लेते हैं, किसी एक को मिलाने की जरूरत है, तेज, tejashwi yadav को, वो सत्ता में आ जाएंगे। और एक परसेप्शन बन गया है जंगल राज का, जिसके कारण भारतीय जनता पार्टी के लोग उदाहरण देते हैं कि उनका वोट कांग्रेस के तरफ छिटके नहीं, जो वोट लालू का डर दिखाकर आज भाजपा के साथ है, वो अब भाजपा से भी नाराज है, नीतीश जी के 20 साल के सर-, सरकार से भी नाराज है, और वो कहीं छिटके नहीं, इसलिए बार-बार जंगल राज के का नाम दिया जाता है कि वो वापस लालू प्रसाद के पास नहीं जाए। लेकिन एक बात जान लीजिए, बिहार में नीतीश जी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, और जो अपर कास्ट का वोट है, जो जंगल राज की बात से भाजपा के साथ है, वो इस बार जाए। मुझे लगता है कि 50% वोट नीतीश जी से छटकेंगे इस बार। वो तेजस्वी माफी मांगे नहीं मांगे।
नहीं, आप, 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 आपको सही लगता है, बिल्कुल आपने कुछ बातें जो की, आ, मुझे लगता है कि उसका, आ, उ, उसका एक दूसरा पहलू भी देखा जाए। क्या लालू जी के साथ शहाबुद्दीन नहीं थे? और शहाबुद्दीन के टाइम पे आपको याद है ना वो कौन लोग थे जिनके तीनों बेटों को मार दिया गया था, उनके आंख में तेजाब डाल दिया गया था, ये भी आपको पता होगा। जहां तक अनंत सिंह का सवाल है तो कितनी बार वो rjd में थे, उनके बड़े भाई किसके साथ थे, वही वही मैं आपसे कह रहा हूं, मुन्ना शुक्ला अभी rjd में चले गए, आनंद मोहन सिंह हाल फिलहाल में ही rjd से जेडीयू में आए हैं। बहुत प्रयास कर रहे थे कि उनको rjd से लोकसभा का टिकट मिले, जब तक लालू जी से मिलने का भी प्रयास किया उन्होंने। देखिए, ये जितने नाम आप गिना रहे हैं, आप ये जान लीजिए किसी पार्टी में रहें, लेकिन आनंद सिंह के संबंध सुरेंद्र यादव से बहुत अच्छे हैं। मैं मैं पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कह रहा हूं, रणवीर यादव से बहुत अच्छे हैं, बहुत लोगों से बहुत अच्छे हैं। तो ये ये इनका एक अपना इंटरेस्ट है जिस वजह से ये लोग साथ रहते हैं। सवाल ये है कि जो सत्ता जिसका काम होता है कि मैक्सिमम तौर तरीकों से वो निष्पक्ष हो, आखिरकार ब्रह्मेश्वर मुखिया का जन्म क्यों हुआ, यह भी तो समझना पड़ेगा ना। या तमाम रॉबिन हुड, चाहे यूपी में फूलन देवी क्यों पैदा हुई, यह भी तो समझना पड़ेगा। दरअसल मैं कह रहा हूं वो तमाम लोग जो कानून को अपने हाथ में लेते हैं वो बिल्कुल गलत है। लेकिन nitish kumar पर यह आरोप नहीं लगता है कि nitish kumar के घर में वो अपहरण करने वाला व्यक्ति बैठा हुआ था जो कार चोरी करके लाया था। ये ये अभी भी एक बड़ा फर्क है संतोष जी। और मुझे लगता है कि चुनाव आते आते तक, यही तो मैं आप लोग से आज समझना चाह रहा हूं, क्योंकि पीछे मैं मैं खुद चुनाव में घूमता हूं, दो इस बार के लोकसभा में भी घूम रहा था, बहुत रिएक्शन था, लेकिन जब रिजल्ट देखते हैं तो लगता है कि अंत में जनता थक हार करके nitish kumar को ही चुन लेती है या nitish kumar के अलायंस को ही चुन लेती है। ये जंगल राज ए, ए, हाँ।
आपकी बात नहीं हूं, जनता नीतीश जी को वोट देती है। नीतीश जी चौदह का चुनाव लड़े थे, दो सीट पर आ गए थे। आज भी अगर नीतीश जी अकेले चुनाव लड़ेंगे, बहुत अच्छा काम किया उन्होंने, डेवलपमेंट का काम किया है, लेकिन अकेले अगर चुनाव लड़ेंगे तो मुझे लगता है कि दो अंक में नीतीश जी को आना मुश्किल होगा। बीस सीट बहुत आ जाए तो आ जाए नीतीश जी का। बिहार की जो स्थिति है, अकेले कोई भी चुनाव लड़ेगा अभी तो मुश्किल है। भाजपा भी अकेले नहीं आ सकती है, नीतीश जी भी नहीं आ सकते हैं। आज बिहार की जो स्थिति है, नीतीश जी लोकसभा में तभी सत्ता में आ सकते हैं।
चलिए चलिए मैं मैं इसको दूसरे तरीके से रखता हूं, मैं इसको दूसरे तरीके से मैं उसको मैं इसको दूसरे तरीके से रखता हूं। मुझे लगता है संजय उपाध्याय जी बेहतर जवाब देंगे। पहले लालू जी इसलिए आए क्योंकि अगड़ी जातियों के खिलाफ पिछड़ी जातियों की गोलबंदी होती थी। संजय जी, क्या अब यह सच नहीं है कि अब ओबीसी में ही डोमिनेंट कास्ट है, चाहे वो यादव है जिसके खिलाफ तमाम ईबीसी की गोलबंदी होती है, उत्तर प्रदेश में भी हम वही देखते हैं, बिहार में भी हम वही देखते हैं, और इसीलिए जब तक ये कास्ट इक्वेशन सेट नहीं होता तब तक rjd जीतते जीतते रह जाती है, मतलब सत्ता के मुहाने तक भी पहुंच करके दूर रह जाती है। क्या कहते हैं आप?
देखिए पंकज जी, एक बात है, अ, मैं कभी भी किसी कमीशन की रिपोर्ट पर उंगली नहीं उठाऊंगा। खास करके मैं अगर बात करूं मंडल कमीशन की रिपोर्ट की, सिफारिश की, यादव कभी भी बैकवर्ड नहीं रहे, कुर्मी कभी बैकवर्ड नहीं रहे, बहुत समृद्ध जातियां हैं ये दोनों। हाँ, परसेंटेज वाइज चूंकि नेचुरली बहुत ज्यादा है तो उसमें कुछ माने गरीबी भी है, गरीबी सभी जातियों में है। तो लालू जी ने वो गरीबों को, या गरीब सभी जाति में है, माने गोलबंदी जो उन्होंने कास्ट लेवल पर जो किया वो बिहार के लिए बड़ी खतरनाक ट्रेंड एक पैदा किया है। ये इतना खतरनाक ट्रेंड पैदा किया है कि ये माने बस में, ट्रेन में ये बताना मुश्किल हो जाता है कि टाइटल बताना मुश्किल हो जाता है। कोई पूछ देता है आपका नाम क्या है, संजय, पूरा नाम क्या है? अरे भाई पूरा नाम आप क्यों जानना चाहते हैं? ये फ्लोट कर रहा है, casteism has been floating in the air of Bihar. ये पहले नहीं था, ये बहुत भयावह है और इस भयावहता को दूर करना होगा। कोई बहुत सोशियोलॉजिकल ट्रेंड यहाँ का बदल गया है। क्राइम की जहां तक बात करें, कौन कहता है कि क्राइम नहीं हो रहा है और सिर्फ लालू जी के ही टाइम में क्राइम होता था? बिल्कुल अभी एक वक्ता ने सही बात कही, आनंद मोहन कौन है, ये सुनील पांडे कौन है, सूरजभान कौन है, ये राजन तिवारी कौन है? ये इनकी कोई न तो जाति है और न इनकी कोई पार्टी है। कभी ये सपोर्ट किए हैं राजद को भी और कभी ये सपोर्ट किए हैं एनडीए को। ये कहने में मुझे कोई ना तो गुरेज है ना कहीं से कोई भय है, क्योंकि ये विदित है, सबको पता है। सवाल ये, ये नहीं है विकास के एजेंडे पर अगर आए हैं nitish kumar जी, तो बिहार में इकतीस चीनी मिलें थी, इकतीस चीनी मिले मिलों में अब चार या पांच चीनी मिलें बच गई हैं। एक चीनी मिल डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट, प्रत्यक्ष रोजगार कम से कम दस हजार वो सृजन करती थी और इनडायरेक्ट कम से कम पचास हजार। तो अगर इसको मल्टीप्लाई अगर कर दिया जाएगा ना तो करोड़ों में जाएगा ये। वो चीनी मिल पांच क्यों बच गई? वो एक्सपोर्ट क्वालिटी की चीनी मिल हुआ करती थी। मैंने वो चीनी खाई जो एक्सपोर्ट क्वालिटी की थी।
चलिए इस इस इसको हम इसको हम तीसरे तरीके से इसको हम तीसरे तरीके से अगर देखें, अगर आ,
अब वो बंद क्यों हो गई वो चीनी मिलें? ला, लालू ये लालू जी के पीरियड में नहीं बंद हुई, प्लीज, ये nitish kumar जी के पीरियड में बंद हुई।
नहीं आ, आ, अगर हम इसको अगर हम इसको ठीक है, मान लिया आपकी बात, एक्सेप्टेड, सब लोग फ्री हैं, अपनी बात कहिए।
अगर हम इसको तीसरे पर्सपेक्टिव में देखें डॉक्टर संजय, तो क्या यह माना जाए कि ठीक है अपराध अभी भी है, तब भी था, सारी तरह की बात है, लेकिन सामाजिक सौहार्द अभी बेहतर है, उस समय सामाजिक सौहार्द ज्यादा खराब था। स्किन का कलर देख करके लोगों को बस में पीटा जाता था, ट्रेन में पीटा जाता था, हॉस्टल में रहा जाता था, ये कहा जाता था तुम अमुक जाति के हो अलग रहो, तुम अगड़े हो अलग रहो, तुम पिछड़े हो अलग रहो। इस तरह की भावना बहुत ज्यादा थी मास बेसिस पे, और ये इसीलिए स्थिति इतनी डरावनी थी जो कम से कम नीतीश राज में खत्म हो गई। आखिरकार 20 साल तक नीतीश का ही नाम क्यों चल रहा है? ये तो बात है ना, चाहे नीतीश लालू प्रसाद की तरफ चले जाएं नीतीश ही नेता रहेंगे, नीतीश BJP के तरफ चले आए नीतीश ही नेता रहेंगे। जब भी tejashwi yadav को सत्ता सौंपने की बात होती है जनता पीछे मुड़ के देखने लगती है, क्यों?
नहीं देखिए, वो खौफनाक मंजर का ये बिहार रहा है, इस सच्चाई को स्वीकार करना होगा।
स्थिति उस समय बहुत भयावह।
और गांव के गांव खाली हो गए। हम लोग भी किसान परिवार से आते हैं, खेत में काम करने के लिए उस समय मजदूर नहीं मिलते थे, मतलब परती रह जाती थी जमीन और चुपचाप उसको देखने के अलावा और कोई विकल्प नहीं था। ये तो था, सामाजिक ताना बाना तो बिल्कुल बिखर गया था। और मैंने कहा ना कि वो दृश्य का मैं गवाह रहा हूं, जब पता चलता था कि आज की रात कट गई, कोई नरसंहार नहीं हुआ, नहीं तो नरसंहार दहाई अंक में होता था, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस। विनय जी कह रहे थे ना, सेनारी अगर गए होंगे तो इन्होंने देखा होगा उस दृश्य को कि कैसे अड़तीस लोगों को बुलाया गया एक मंदिर पर, हाथ उनका पीछे बांध दिया गया और जैसे जानवर को गला रेता जाता है वैसे ही रेत दिया गया था। एक जज साहब गए थे, उसी परिवार में थे, चूंकि मेरी फुआ उसी गांव की है, मेरे बड़े भाई अभी प्रैक्टिशनर हैं पटना हाई कोर्ट के, बार एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, मेरे फूफा की भी हत्या कर दी गई थी, वो देखे और उनका हार्ट अटैक आया और वहीं डेथ हो गया था। वो दृश्य तो अब कभी कम से कम बिहार नहीं देख रहा है, इस सच्चाई को स्वीकार करना होगा। और इसी वजह से nitish kumar इस बात को कहते हैं कि जरा अगर आज की पीढ़ी को वो कालखंड याद नहीं है तो अपने पिताजी से, चाचा जी से पूछ ले, कौन उसके कारण में थे मैं नहीं जानता हूं, लेकिन सत्ता की अगर हनक होती तो वैसे नरसंहारों का दंश, बातें की बात अभी संजय उपाध्याय जी कर रहे थे, जो महिलाएं प्रेग्नेंट थी उनके पेट को चीर दिया गया था। कल्पना कीजिए, वो बच्चे भाई चालीस चालीस, छप्पन छप्पन, ये नरसंहारों का दंश जो देखा है बिहार, क्या लॉ एंड ऑर्डर का फेलियर नहीं था तो और क्या था भाई?
कभी यहाँ कभी वहां कभी वहां कभी वहां, ऐसे बस्तियां जल रही थी। वो तो दृश्य देखा है, मंजर वो देखा है। लेकिन उसके बाद भी मैं कह रहा हूं कि हुक्मदेव नारायण यादव एक बड़ी अच्छी बात उन्होंने कही थी कि ये जो दौर चल रहा है इसमें ऐसा ना हो कि कम से कम हमारी जाति जो है वो अलग थलग न पड़ जाए, सब लोग के टारगेट में हम ना आ जाए। उन्होंने पब्लिक डोमेन में कहा था। तो ये बात को तो स्वीकार करना होगा कि लॉ एंड ऑर्डर फेलुअर के लिए कोई एक जाति, कोई एक व्यक्ति जिम्मेवार नहीं हो सकता, वो सरकार ही जिम्मेवार हो सकती है। और ऐसा नहीं था कि वो सामाजिक सौहार्द में जिन लोगों के साथ रिश्ते थे उनके साथ उठना बैठना नहीं होता था, मिलना जुलना नहीं होता था। कम से कम वो नरसंहारों का दौर तो नहीं है। हम वो दृश्य तो नहीं देखे हैं कि स्किन देख करके पीटा जाता था, मारा जाता था। लेकिन हाँ, एक घटना मैं बताता हूं कि एक पत्रकार मेरे साथ जहानाबाद से आ रहे थे, शाम का सात बज गया। अब उनका देख रहे हैं कि धड़कन बढ़ी हुई है, कितना जल्दी हम लोग पटना पहुंचेंगे, अभी आप सुरक्षित रहिएगा, मेरी हत्या हो जाएगी, उसके बाद आपकी हत्या होगी, आप घबराइए नहीं, आप अपना हृदय का धड़कन को नियंत्रित रखिए। और फिर जब उनको हम पटना ले आए तब वो सामान्य हुए। ये स्थिति तो थी कि छह बजे सात बजे के बाद शाम अंधेरा होता था।
नहीं, मैं मैं वही कह रहा हूं, मैं मैं वही कह रहा हूं कि भाई एक जनरेशन जो पैदा हुआ होगा उसके बाद 2005 में, अब उसके पास वोटिंग राइट है और फिर भी उसको बतलाया जाता है जंगल राज, जंगल राज। मतलब जंगल राज कितना विभत्स था कि लोगों को डराया, जैसे मुसलमानों को डराया जाता है कि BJP आ जाएगी, BJP आ गई तो क्या हो गया। लेकिन अब तेजस्वी जी कल कहे ना ईंट से ईंट बजा देंगे, और किसी के लिए तो कहते नहीं है ईंट से ईंट बजा देंगे, क्योंकि 17% वोट है, बड़ा सिंपल है। और गिरिराज जी भी वहां घूम रहे हैं, 15वें साल में मतलब तीसरी बार वो मंत्री बने हैं, अब उनको फिर से याद आया कि मैं हिंदू हूं तो वो सीमांचल में घूम रहे हैं। सब सवाल ये है कि जिस तरीके से अपने वोट को गोलबंदी करने का प्रयास किया जाता है और उसके लिए एक नैरेटिव गढ़ा जाता है, जंगल राज बिल्कुल सेट हो जाता है और जंगल राज के नाम से ऐसे डराया जाता है, जब भी जिसको मौका मिलता है वो बात करता है और आंकड़े जिस तरह का पेश करता है वो हैरान करने वाला होता है। न, मैं आपसे विनय जी पूछना चाहूंगा, मंगल पांडे कहते हैं कि lalu yadav के शासन की शुरुआत से अंत तक में अपहरण के कांड की संख्या छह हजार चार सौ चौरानवे है, यह जान लीजिए। वो बताते हैं 15 साल में इतने लोगों का अपहरण हुआ है। आपको बता दें, वो बताते हैं 35 डॉक्टर और 27 इंजीनियर का अपहरण हुआ।
इतने लोगों के अपहरण की चर्चा ऑन रिकॉर्ड जो मंगल पांडे कहते हैं। सवाल यह है कि क्या सही बात है कि जंगल राज इतना भयावह था कि आज भी उसके नाम पर एनडीए अपने कमियों को छुपाना चाहती है और इसीलिए बार बार इस तरह की बात होती है, क्योंकि जंगल राज इतना भयावह था इसीलिए तो 35 मौतें हो जाती है। एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर है। आप कहते हैं शराबबंदी है, छपरा में लोग मरते हैं, सिवान में लोग मरते हैं, लेकिन जब उसकी बात होती है तो आप तुरंत कहते हैं पहले क्या स्थिति थी, इतने लोगों का अपहरण होता था। तो मैं यही तो पूछ रहा हूं कि 35-35 लोगों की मौत भी कम पड़ जाती है पहले की तुलना में, जो जंगल राज को का, का याद कराया जाता है।
नहीं देखिए, एक, एक जो, एक जो वर्ग है वो वर्ग चाहता है कि शराबबंदी खत्म हो, और बहुत बड़ा वर्ग चाहता है कि शराबबंदी जो लागू किए nitish kumar ये अच्छा काम किए। तो जो लोग खत्म कराना चाहते हैं वो कुछ न कुछ घटना को अंजाम देते, और लोगों को भी समझना पड़ेगा कि भाई ये शराबबंदी किसके लिए किया गया। शराबबंदी यहाँ की महिलाओं के मांग के लिए, मांग पर किया गया। nitish kumar से जब बिहार की महिलाओं ने कहा कि शराबबंदी होनी चाहिए, तब nitish kumar को लगा कि ये अच्छा काम है, इसको करना चाहिए। और गांधी भी, महात्मा गांधी भी,
नहीं, पर, पर उससे उससे पहले तो यही नीतीश जी गली चौराहे में शराब की दुकान खुलवा दिए थे विनय जी। गांव से लेकर के कस्बे तक
बिल्कुल। वो आप
नहीं, नहीं।
में शराब पी पी करके लोग मस्त होकर के घुमा करते थे।
बिल्कुल सही,
इतने इतना आसानी
भाई
बिल्कुल सही।
से शराब कहीं उपलब्ध नहीं था।
आप, आप, आप नहीं, आप वाल्मीकि,
खुलवाए आप, फिर बंद भी करवा रहे हैं आप।
आप वाल्मीकि को किस रूप में
और इसका परिणाम ये है, आप ज-, मैंने इस पे भी स्टोरी की है, मैं पूरे बिहार में घुमा हूं। इसका परिणाम ये है कि लोग अब सूखा नशा कर रहे हैं। इसका परिणाम यह है कि पैरेलल इकोनॉमी चल रहा
नहीं, नहीं, सूखा नशा करना भी तो गलत है ना। परिवार के लोगों को, समाज के लोगों को, बिहार के लोगों को, अपने बच्चों को, अपने परिवार के लोगों को बताना चाहिए कि नशाखोरी बहुत गलत है। इसके लिए जागृत, जन जागरण पैदा करना चाहिए, लोगों को जागृत करना चाहिए। अब देखिए, कानून बना कि दहेज नहीं लेना चाहिए, दहेज लेना कानूनी जुर्म है, आज भी लोग दहेज ले रहे हैं, लेकिन इसके खिलाफ अभियान चलाना चाहिए और सामाजिक स्तर पर चलना। देखिए, nitish kumar का ये पवित्र काम है कि उन्होंने सर,
है। तो मैं, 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 मैं आप, मैं आपसे यही तो सवाल कर रहा था और यही कहना चाहता था, जनता आपको वोट देती है बेहतर प्रशासन के लिए, तो बेहतर प्रशासन ना देकर के समाज सुधारक बनने में क्यों लगे हुए हैं?
सवाल ये
नहीं, जब तक आप स...
बिल्कुल सही।
नहीं नहीं नहीं, जब तक आप सब
बेहतर प्रशासन दीजिए, ये आपका काम है, समाज सुधारक मत बनिए। जब आप बेहतर प्रशासन नहीं दे रहे हैं तो आप शराब बंद कर रहे हैं, आप बेहतर प्रशासन नहीं दे रहे हैं। आप यही बताइए कि जब ये है ना भाई, दहेज के खिलाफ बहुत सारा कानून है, दहेज बंद हो गया क्या?
नहीं, लेकिन nitish kumar नहीं, लेकिन nitish kumar
ये बात है ना। तो आपको आपको अगर जनता बार बार चुनती है तो इसलिए चुनती है क्योंकि आपने बेहतर प्रशासन 2005 से 10 में दिया, 2010 से 15 के बीच में भी ज्यादातर समय दिया, जब तक कि आपको प्रधानमंत्री बनने का सपना नहीं आने लगा, तब तक आपने बेहतर प्रशासन दिया और लोग कहते हैं, एक्सेप्ट करते हैं।
नहीं। नहीं।
आप याद करिए 2010 में rjd 22 सीट पर पहुंच गई थी, ये सबको पता है। तो सवाल है कि अपना काम छोड़ करके आप समाज सुधारक बनिएगा तो ये दिक्कत तो होगी, हर बार कहीं ना कहीं 35-55 लोग मरेंगे ही जैसे मर रहे हैं। ये भी तो एक नरसंहार ही है, क्या है विनय जी?
नहीं नहीं नहीं, ये तो समाज का दोष है। अगर समाज के लोग गलत हैं, समाज के लोग उसको सुधारना चाहिए, गांव के लोगों को सुधारना चाहिए। गांव के मुखिया है, गांव में सरपंच है, गांव में बुद्धिजीवी है, गांव में पढ़े लिखे लोग हैं, उनको भी जन जागृति। केवल सरकार से आप चाहिएगा सभी समस्या का।
थोड़ा मैं इंटरवेन करूं पंकज जी, अगर अनुमति हो तो मैं थोड़ा इंटरवेन करता हूं।
जी, जहां बस ये बोल रहे हैं, फिर मैं आ रहा हूं आपके पास। जी हाँ, हाँ बोलिए विनय जी।
देखिए, ये तो, ये तो अपनी अपनी विचारधारा है।
हम्म
मेरे जैसे लोगों को लगता है कि भाई nitish kumar का उद्देश्य बड़ा पवित्र है और इस पवित्र उद्देश्य, लेकिन अगर कोई गलत करने के लिए आतुर हो, कोई क्राइम करने के लिए आतुर हो, तो क्राइम थोड़ी रुकेगा। हाँ, उस पर कार्रवाई कैसी होती है, उसके खिलाफ एक्शन सरकार कैसी लेती है। और जैसा कि आपने भी कहा ना कि प-, अपहरण करने वाले पहले सीएम हाउस में बैठते थे, आज कोई अपहरण करने वाला सीएम हाउस में तो दिखाई नहीं पड़ता है। नीतीश जी अपने खुद दहेज के विरोधी थे, अपना भी उन्होंने दहेज नहीं लिया अपनी शादी में। उस जमाने में वो इंजीनियरिंग पास किए थे और तब उनकी शादी हुई थी। और नीतीश जी हम लोगों से कहते थे दहेज लेने वाले के शादी में हम जाएंगे भी नहीं, जाते भी नहीं थे। जो जिनको अगर उनको पता चल जाता था कि कोई दहेज लेने वाला व्यक्ति शादी में निमंत्रण दिया है, तो वो अपने कामों से भी इन चीजों को दर्शाते थे। लेकिन दिक्कत क्या है कि ये बहुत बड़ा राज्य है, बहुत बड़ी समस्या यहाँ है और लोगों का मन है कि भाई हम गलत करेंगे, हम उनके खिलाफ कोई आंदोलन करेंगे, हम उनके खिलाफ कोई काम करेंगे, दारू को मुद्दा बनाएंगे। तो मुद्दा तो कोई भी चीज का बनाया जा सकता है, लेकिन मेरा मानना है कि भाई गांधी ने भी कहा था कि भाई शराबबंदी होनी चाहिए। इस देश में, गुजरात में भी शराबबंदी है, बिहार में भी शराबबंदी करने का कहो। और हम लोग तो घूमते हैं, झारखंड वगैरह में भी लोगों की इच्छा होती है कि शराबबंदी होनी चाहिए।
आप कभी जाइए रूरल एरिया में, देखिए शराब के कारण।
ए, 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 एक एक क्विक कमेंट ले लेता हूं, संजय जी कुछ कहना चाह रहे थे, एक क्विक कमेंट ले लेता हूं। जी हाँ, जरा जल्दी बोलिएगा, समय की सीमा खत्म हो रही।
सवाल जल्दी मैं बोल रहा हूं कि ये शराब बनाने वाले हैं कौन, इनको संरक्षण कहां से मिल रहा है? नंबर वन। नंबर टू, ये नेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की अपनी रिपोर्ट है कि यहां पर वो स्मैक, गांजा, कोकीन, अफीम की खपत अप्रत्याशित बढ़ी है। एक तरफ वो बढ़ रही है, दूसरी तरफ जहरीली शराब भी बढ़ रही है। ये कौन इसको नियंत्रण करेगा?
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम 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 इस टॉपिक पे फिर से चर्चा करेंगे।
ये गुड गवर्नेंस है या फेलियर ऑफ the governance है?
माफी चाहूंगा संतोष जी, डॉक्टर संजय, मैं मैं और भी बहुत कुछ जानना चाह रहा था।
नहीं नहीं, इसको इसको समाज नियंत्रित करेगा पंकज जी, समाज नियंत्रित करेगा।
दरअसल मेरे दिमाग में आज यही बात आई कि लालू राज की कितनी बड़ी भयावहता है कि जिसके आड़ में 35 लोग मर जाते हैं या किसी भी तरह की बात होती है तो एनडीए उल्टा चढ़ जाती है महागठबंधन पर कि लालू राज में कैसा जंगल राज था, वो जंगल राज कितना भयावह था। सोचा मैं आप लोग से डिस्कस करूं। इस खास पेशकश में इतना ही। विनय जी आपका, संतोष कुमार जी आपका, संजय उपाध्याय जी आपका और डॉक्टर संजय कुमार आपका इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। तो बिहार की बात में इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए TV9। धन्यवाद, नमस्कार।